दोस्तों, आज हम जानेंगे क्लास टेंथ चैप्टर नंबर वन, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, chemical reactions and equation. ये लेक्चर नंबर वन है। इसी तरह हम आगे बढ़ते जाएंगे, एक दिन आपका सभी क्वेश्चन हल हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहला है रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है। सबसे पहले हम इसको समझते हैं। तो रासायनिक अभिक्रियाएं आखिर होती क्या हैं? तो देखिए, सबसे पहले आप एग्जाम्पल थोड़ा समझिए। यहाँ पर मान लीजिए आप जानते होंगे, जब यहाँ पर आयरन होता है जो, ठीक है, आयरन मान लीजिए होता है या फी होता है, सिंपल भाषा में आप देखेंगे आयरन में जो भूरे रंग की परत चढ़ जाती है, या देखेंगे आप दही से, दूध से दही बन जाता है, ये क्या है, सब रासायनिक अभिक्रियाएं ही हैं। जैसे कि मान लीजिए आयरन हो गया, जब ऑक्सीजन से अभिक्रिया करता है वो, ठीक है, ओ टू से, तो यहाँ पर ये एफ ई ओ बन जाता है। क्या बन जाता है? एफ ई ओ बन जाता है। तो ये अभिक्रिया हो गई। तो यहाँ पर ये क्या हो जाता है, तो यहाँ पर देखिए एक रूप से मतलब ये F E two O three बनाता है, लेकिन हम सिंपल भाषा में इसको लिख सकते हैं। इसी तरह मान लीजिए मैग्नीशियम जब ऑक्सीजन से अभिक्रिया किया, ठीक है, ओ टू से अभिक्रिया कर लिया, तो ये भी क्या बना लेता है यहाँ पर, ये भी बना लेता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यही तो रासायनिक अभिक्रिया है। तो आप यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, जब एक या एक से अधिक पदार्थ आपस में अभिक्रिया करके किसी नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे मेन बात है, नए पदार्थ का निर्माण करते हैं, तो ऐसी अभिक्रिया को रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर मैग्नीशियम है और यहाँ पर ऑक्सीजन है, ये दोनों मिल गए और नया पदार्थ क्या बना लिए, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लिए, नया पदार्थ बना लिए। तो आप कह सकते हैं रासायनिक अभिक्रिया हुई। तो आप सिंपल भाषा में इसका एग्जाम्पल लिख सकते हैं। इसी तरह बहुत सारे, जैसे कि मान लीजिए एक सिंपल एग्जाम्पल आप समझ लीजिए, जैसे जल बनता है तो किससे बनता है, एच टू मिलती है और यहाँ पर बन जाता है एच टू और ओ टू के मिलने से जल बनता है। तो आप इस तरह इसको लिख सकते हैं, एच टू ओ बन जाता है। अब ये संतुलित मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, संतुलित करना मैं आपको बाद में सिखाता हूँ आगे चल के। तो देखिए यहाँ पर ये क्या हुआ, एक प्रकार से जल बन गया। देखिए दो पदार्थ हैं और नए पदार्थ जल का निर्माण कर लिए। जबकि हाइड्रोजन, देखिए हाइड्रोजन एक ज्वलनशील पदार्थ है और ऑक्सीजन जो है गैस को जलाने में, यानी जलाने में मदद करती है, लेकिन यहाँ पर जल जो है यहाँ पर आग को बुझाने में मदद करता है। तो आप देख सकते हैं एकदम एक, एक विपरीत टाइप में एक प्रकार से हो जाता है। तो यही तो रासायनिक अभिक्रियाएं हैं। तो इसका एग्जाम्पल आप लिख लेंगे। चलिए परिभाषा आपको लिख देते हैं। तो यहाँ पर आप इसकी परिभाषा इस तरह लिख देंगे, जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में अभिक्रिया करके किसी नए पदार्थ का निर्माण करते हैं तो इस घटना को रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। एक्चुअली कभी-कभी एक पदार्थ भी यहाँ पर क्रिया कर लेता है, तो आप इस प्रकार लिख देना कि जब एक या एक से अधिक पदार्थ आपस में अभिक्रिया करके किसी नए पदार्थ का निर्माण करते हैं तो इस घटना को रासायनिक अभिक्रिया यानी केमिकल रिएक्शंस कहते हैं। जैसे कि एक पदार्थ कब अभिक्रिया करता है, जैसे कि यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम गल-, गर्म करते हैं, सी ए सी ओ थ्री हो गया, यहाँ पर हम जब इसको गर्म करते हैं, जो यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट खड़िया आप जानते होंगे, इसको जब हम गर्म करते हैं तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में टूट जाता है। तो ये आगे हम पढ़ेंगे, किताब अभी हम पढ़े हैं जो बुक्स रीडिंग, उसमें आप पढ़े होंगे कि जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है वो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया करके कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता था, सी ए सी ओ थ्री बना लेता है, और संगमरमर का सूत्र भी यही होता है। तो आप देख सकते हैं जस्ट विपरीत हो जाते हैं जब हम ऊष्मा किसी चीज़ को देते हैं, तो ये जस्ट इधर हो गया और इसमें हम जब आग जलाए इसके ऊपर तो ये ये जल गया, इसको जब हम गर्म किए तो उल्टा जस्ट विपरीत बन गया। तो ये आप कह सकते हैं कि एक पदार्थ भी कभी-कभी अभिक्रिया कर लेता है। एक्चुअली ये दो पदार्थ हैं, क्योंकि एक, एक प्रकार से आग भी एक पदार्थ ही है, लेकिन फिर भी आप लिख सकते हैं, दोनों में से किसी को लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम समझते हैं कि रासायनिक समीकरण क्या होता है। तो रासायनिक समीकरण, तो यहाँ पर दोस्तों रासायनिक समीकरण क्या होता है, इसको अंग्रेजी में बोला जाता है केमिकल इक्वेशन। तो ये क्या होता है, आपको सबसे पहले फिर से एग्जाम्पल समझना होगा। हम अभी हमने ऊपर समझा, क्या समझा कि एम जी जब अभिक्रिया करता है ऑक्सीजन से तो यहाँ पर एम जी ओ बना लेता है। क्या बना लेता है, एम जी ओ बना लेता है। तो यहाँ पर देखें अभी, अब संतुलित रासायनिक समीकरण भी आगे हम पढ़ेंगे और संतुलित करना भी सीखेंगे। अब इसी तरह मान लीजिए यहाँ पर अभी हम पढ़े थे कि एच टू जब यहाँ पर किससे अभिक्रिया करता है, ओ टू से अभिक्रिया करता है, तो जल बन जाता है, यानी एच टू ओ बन जाता है। जल किसका सूत्र है, तो जल का सूत्र एच टू है। तो आप क्या लिखेंगे कि जब अभिकारक एवं उत्पादों को उनके प्रतीक एवं रासायनिक सूत्रों द्वारा दर्शाया जाता है और उन्हें हम रासायनिक समीकरण कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए अब ये हैं, ठीक है, यहाँ पर मैग्नीशियम क्या है, मैग्नीशियम को हम अगर लिखते तो मैग्नीशियम पूरा लिख सकते थे, लेकिन हम एक प्रकार से संक्षिप्त करना ही रासायनिक समीकरण है। किसी पदार्थ को हम संक्षिप्त जब कर देते हैं किसी चीज़ को, जैसे कि मैग्नीशियम लिखा है लेकिन हम इसका प्रतीक यूज कर लिए, ऑक्सीजन है तो इसका प्रतीक यूज कर लिए तो ये छोटा हो गया, इतने में हम समझ सकते हैं। अगर हम उस तरह लिखेंगे तो हमें लिखना पड़ेगा जब मैग्नीशियम ऑक्सीजन से अभिक्रिया करता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है, लेकिन हम सिंपली से इस तरह भी बोल सकते हैं कि मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, तो यहाँ पर एम जी ओ बन गया, यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो देख सकते हैं। तो आप इसकी परिभाषा क्या लिखेंगे, चलिए हम परिभाषा आपको लिख के बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रासायनिक समीकरण क्या कहलाता है। मैंने परिभाषा लिख दी, आप आसानी से याद कर सकते हैं, आपको रटना बिल्कुल भी नहीं है। किसी रासायनिक पदार्थों को जब हम उनके प्रतीकों एवं सूत्रों का प्रयोग करके प्रदर्शित करते हैं तो यह रासायनिक समीकरण कहलाता है। आप इतना भी याद कर सकते हैं क्योंकि जब रासायनिक अभिक्रिया होती है तो हम रासायनिक पदार्थों का ही उपयोग करते हैं। तो आप लिख सकते हैं जब हम रासायनिक पदार्थों को उनके नाम, सूत्र एवं रासायनिक सूत्रों का प्रयोग करके, रासायनिक सूत्र क्या है ये है, जैसे कि बन गया, ठीक है। तो रासायनिक सूत्रों का प्रयोग करके हम प्रदर्शित करते हैं तो उसे हम रासायनिक समीकरण कहते हैं। लेकिन एक परिभाषा और भी है, जो भी आपको अच्छी लगे आप याद कर लीजिए। जब किसी रासायनिक अभिक्रिया को अभिकारकों एवं उत्पादों के प्रतीक एवं रासायनिक सूत्रों का प्रयोग करके प्रदर्शित करते हैं तो इसे रासायनिक समीकरण कहते हैं। ये परिभाषाएं मैंने आपको अपने से लिखा है आसानी से जा ताकि आपको याद हो सकें। आप देख सकते हैं ये वाली में क्या मैच हो रहा है। अभिकारक क्या होते हैं आप जानते होंगे, जो ये साइड होते हैं ये अभिकारक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अभिकारक, यानी रिएक्टेंट कहलाते हैं, यानी रिएक्ट करते हैं ये सब, ठीक है। तो ये अभिकारक हो गए, इधर वाले अभिकारक हो गए, और इधर वाले उत्पाद हो गए। क्या हो गए? उत्पाद। तो आप देख सकते हैं बाएं साइड वाले अभिकारक और दाएं साइड वाले उत्पाद होते हैं। तो ये देख सकते हैं आप। तो ये दोनों में से आप किसी को याद कर लीजिए, ठीक है। तो आप इस तरह याद कर लीजिए। अब एक बात आती है कि संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया था, तो चलिए इसको भी बताते हैं। तो अब यहाँ पर आप समझिए संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है। तो संतुलित रासायनिक समीकरण का मतलब है कि अभिकारक एवं उत्पाद दोनों ओर परमाणुओं की संख्या जो होती है वो समान हो। जैसे कि यहाँ पर आप थोड़ा एग्जाम्पल समझिए तभी आप आसानी से यहाँ पर कर पाएंगे। जैसे कि मैंने ऊपर अभी लिया था या मैग्नीशियम, और जब ऑक्सीजन की अभिक्रिया होती है तो यहाँ पर क्या बनता है, O2 की अभिक्रिया होती है तो ये हमेशा बनता है, क्या बनता है, MgO बनता है। तो ये MgO बना। अब यहाँ पर क्या ये संतुलित है? बिल्कुल नहीं। क्या हम आप एग्जाम्पल लीजिए, जब हम शरबत बनाते हैं, एक गिलास हम लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर एक गिलास हम बना लेते हैं, थोड़ा सा मुझसे बनती नहीं है, ठीक है, मैं कलम बहुत वीक हूँ तो आप देख लेना जो भी बन जाए। तो ये हम गिलास बना लिए, ठीक है, जल्दी से। अब इसमें जब हम मान लीजिए पानी ये भरा हुआ है, पानी डाल दिए, अब इसमें हम चीनी डाल देते हैं, क्या डाल देते हैं, चीनी, और इसमें नींबू डाल देते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए जो ये इसका वजन था पचास ग्राम था, और पचास ग्राम हम चीनी डाल दिए, दस ग्राम यहाँ पर नींबू डाल दिए, ठीक है, दस ग्राम। तो यहाँ पर पचास, पचास, सौ और दस, यानी कितना हो जाएगा पूरा इसका वजन, तो एक सौ दस ग्राम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक सौ दस ग्राम होगा। तो आप यहाँ पर सोचिए, मान लीजिए हम एक गिलास में मैग्नीशियम डाल रहे हैं और ऑक्सीजन डाल रहे हैं, तो क्या इसमें जब ये बनेगा, जब ये दोनों अभिक्रिया कर लेंगे, मिल जाएंगे, तो क्या इसमें से कोई पदार्थ कम हो जाएगा? बिल्कुल नहीं कम होगा। क्यों नहीं कम होगा? क्योंकि पदार्थ की कमी हो ही नहीं सकती, यानी द्रव्य, द्रव्य का हम नष्ट नहीं कर सकते द्रव्यमान को, ठीक है। देख सकते हैं ये मैग्नीशियम एक है, ऑक्सीजन इधर दो है, और इधर MgO यानी एक ही बना लिया। अब ये क्यों बनाया आप सोचेंगे, तो चलिए एक एग्जाम्पल यहाँ पर आपको बताते हैं क्यों बनाया। आप जानते होंगे मैग्नीशियम का जो आवेश होता है वो प्लस टू होता है, और यहाँ पर ऑक्सीजन का जो होता है ओ माइनस टू होता है। तो यहाँ पर जब मैग्नीशियम की, ठीक है, यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं मैग्नीशियम की और यहाँ पर ऑक्सीजन की अभिक्रिया होगी, तो यहाँ पर क्या बना लेगा, O2 की अभिक्रिया होगी। ये O2 के फॉर्म में हमेशा गैसें लिखी जाती हैं, यानी गैसें हमेशा अणु के रूप में पाई जाती हैं, परमाणु के रूप में नहीं पाई जाती। परमाणु का मतलब है कि जब एक ही प्रकार के इसमें मौजूद हो पदार्थ तो उसे हम परमाणु कहते हैं, लेकिन जब दो हो जाए तो उसे हम अणु कहने लगते हैं, ठीक है। आइटम है ये और ये मॉलिक्यूल है। तो यहाँ पर ये मैग्नीशियम हो गई और यहाँ पर ऑक्सीजन, तो ये जब मिल जाएंगे तो MgO बना लेंगे। अब क्यों बना लिए? क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं मैग्नीशियम का जो था यहाँ पर क्या था, मैग्नीशियम का प्लस टू और इसका माइनस टू, तो यहाँ पर जब ये मिलेंगे तो MgO ही तो बनाएंगे, ठीक है। अब इसको हम संतुलित करें वो बात अलग है कि हम यहाँ पर दो लगा दें और इधर भी दो लगा दें, तो ये संतुलित हो गए, दो मैग्नीशियम, इधर भी दो मैग्नीशियम, दो ऑक्सीजन, इधर भी दो ऑक्सीजन, तो ये संतुलित हो गया। लेकिन हमें इसको इसीलिए तो संतुलित करना पड़ता है क्योंकि द्रव्यमान का नाश नहीं किया जा सकता, यानी केवल द्रव्यमान, देखिए आप द्रव्यमान संरक्षण का नियम तो पढ़े होंगे, ठीक है, मास कंजर्वेशन लॉ, तो उसमें क्या होता है, द्रव्यमान संरक्षण का नियम में बताया गया कि द्रव्यमान नष्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है।
जैसे किसी भी संरक्षण का नियम होता है, ऊर्जा संरक्षण का नियम हो गया, तो ऊर्जा का नष्ट नहीं किया जा सकता, ऊर्जा को केवल एक रूप से दूसरे रूप में हम रूपांतरित कर देते हैं। जैसे कि हम बोल रहे हैं तो हम रूपांतरित कर रहे हैं, ठीक है, अपने अंदर की ऊर्जा को हम ध्वनि ऊर्जा में बदल रहे हैं। तो इसी तरह यहाँ पर भी होता है। तो यहाँ पर हमें संतुलित करने के लिए क्या करना होगा, अब दोनों ओर परमाणुओं की संख्या समान होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैग्नीशियम कितना है, एक है, और इधर ऑक्सीजन दो है। लेकिन इधर आप देखिए जब हम गिलास में डाले तो इधर मैग्नीशियम एक है, ठीक है, मैग्नीशियम तो उतना ही है, लेकिन ऑक्सीजन एक ही हो गया। तो अब क्या हो गया, तो अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर दो से गुणा कर देंगे। तो अब देखिए यहाँ पर दो मैग्नीशियम हो गए और इधर यहाँ पर क्या हो गया, दो ऑक्सीजन। तो इधर दो ऑक्सीजन ये संतुलित हो गया, अब ये असंतुलित हो गया, तो हम इसमें दो लगा देंगे तो ये संतुलित हो जाएगा। तो ये संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। तो यहाँ पर एक बात और आती है कि हम इनके सूत्रों को परिवर्तित नहीं कर सकते। अब आप सोचें यहाँ पर कि मैं लगा दूँ, आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, ठीक है, एम जी और ओ मान लीजिए बना हुआ है। अब आप सोचें यार हम इधर क्या करें, इधर भी हम टू लगा दें, तो ये तो इधर ये नहीं करेंगे तो भी संतुलित हो जाएगा। तो उसके हम सूत्रों में परिवर्तन नहीं कर सकते। ये एक नियम है कि हम किसी भी पदार्थ के सूत्र में परिवर्तन नहीं कर सकते। जैसे कि कैल्शियम कार्बोनेट अगर बना हुआ है, ठीक है, क्षारीय जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री बना हुआ है, तो हम इसको संतुलित करने के लिए कभी भी इसके सूत्र में परिवर्तन नहीं कर सकते, बल्कि पूरे में हम गुणा कर सकते हैं। इधर पूरा हम गुणा कर सकते हैं, इस तरह दो से तीन से चार से जितना कहो आप गुणा कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप सोच लें कि हम यहाँ पर दो लगा दें, यहाँ पर दो लगा दें, इस तरह संतुलित करते हैं, ये सब गलत नियम है, इसको आपको नहीं करना है। तो आप क्या यहाँ पर संतुलित रासायनिक समीकरण की परिभाषा क्या बना सकते हैं, आसानी से बना सकते हैं कि आप क्या लिखेंगे, जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक क्या है बाएं साइड और उत्पाद दाएं साइड, तो जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों एवं उत्पादों की दोनों ओर संख्या समान होती है तो हम उसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। या आप कह सकते हैं जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में उसमें यूज होने वाले परमाणुओं की संख्या दोनों तरफ बराबर होती है तो हम उसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैग्नीशियम है और इधर ऑक्सीजन, दोनों तरफ हमें परमाणु जो है ये परमाणु के रूप में है और ये अणु के रूप में है, तो यहाँ पर दोनों ओर परमाणु की संख्या समान होनी चाहिए। देखिए मैग्नीशियम का एक परमाणु इधर था और ऑक्सीजन का यहाँ पर एक परमाणु था, लेकिन जब हम इसको संतुलित किए तो देख सकते हैं मैग्नीशियम का दो परमाणु हो गया, ऑक्सीजन का दो परमाणु, और इधर भी मैग्नीशियम का दो परमाणु, ऑक्सीजन का दो परमाणु हो गया, तो ये संतुलित हो गया। इसी तरह अगला एग्जाम्पल समझते हैं। मान लीजिए हाइड्रोजन ले लिए, ठीक है, हाइड्रोजन से जब जल बनता है ओ टू, तो ये हम ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, ये क्या बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा। अब यहाँ पर आप देखिए थोड़ा सा, ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, हाइड्रोजन दो है और ऑक्सीजन दो है, लेकिन इधर देखिए ऑक्सीजन एक है और यहाँ पर ऑक्सी सॉरी दोस्तों हाइड्रोजन दो है, ऑक्सीजन एक है। तो क्या ये संतुलित है? बिल्कुल नहीं संतुलित है। तो हमको इसको संतुलित करना होगा। एक वीडियो हम सेपरेट बना देंगे संतुलित करने के ऊपर, तो आप आसानी से कर लेंगे। अब इसको हम क्या करेंगे आप बताइए।
ठीक है, तो आप बताइए चलिए, तो यहाँ पर क्या करेंगे आप देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन दो है, इधर ऑक्सीजन दो है, लेकिन इधर ऑक्सीजन एक है, तो हम यहाँ पर दो से गुणा कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन हाइड्रोजन जो है चार ठो हो गया और यहाँ पर ऑक्सीजन दो ठो हो गया, तो इधर ऑक्सीजन तो दो है तो ये तो बराबर हो गया। अब ये असंतुलित हो गया, हाइड्रोजन इधर चार हो गया, इधर दो, तो इधर भी हम दो से गुणा कर देंगे तो ये दो दूनी चार, दो दूनी चार। ये जो होता है ये हमेशा एक के फॉर्म में होता है, यानी एक हम लिखते नहीं हैं, हमेशा एक का गुणा इधर से किया जाता है और इधर भी एक होता है। तो इस तरह आप लिख सकते हैं। अब बहुत से उदाहरण आप ले लीजिए, चलिए एक हम थोड़ा कठिन उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए कैल्शियम ऑक्साइड ले लीजिए, सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड आप जानते होंगे चूना जिसको बोलते हैं, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया। जब ये दोस्तों यहाँ पर किससे अभिक्रिया करता है, जब जल से अभिक्रिया करता है, जब इसको हम जल में डालते हैं तो आप जानते होंगे बुजुर्ग लोग बुझाते हैं, जो चूना लाते हैं तो गर्म हो जाती है, तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है। क्या बना लेता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, सी ए ओ एच का ट्वाइस बना लेता है। अब ये आप सोचेंगे ओ एच का ट्वाइस क्यों बना, तो अब यहाँ पर आपको समझने वाली बात है कि जो कैल्शियम का आवेश होते हैं यानी संयोजकता होती है प्लस टू होती है, रेडियस आप कह सकते हैं ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है, ठीक है, ऑक्सीकरण संख्या तो दो होती है, और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की भी माइनस एक होती है। क्यों, अभी मैं आपको समझाता हूँ। वो माइनस इसको लिखा जाता है, इस तरह होती है। अब देखिए यहाँ पर ये जब अभिक्रिया करेंगे तो क्या होगा, ये दो जो इधर आ जाएगा और ये एक इधर आ जाएगा, तो सी ए ओ एच का ट्वाइस बन जाता है। अब ओ एच माइनस यहाँ पर क्यों है, अब देखिए ऑक्सीजन की दो यहाँ पर संयोजकता होती है वो माइनस टू होती है, ठीक है, और यहाँ पर हाइड्रोजन की कितनी होती है, हाइड्रोजन की प्लस एक होती है, तो एक से एक कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस एक ही तो बचेगा, तो इसीलिए यहाँ पर हम ओ एच माइनस इसको लिखते हैं, ठीक है, ओ एच माइनस वन आप लिख सकते हैं। तो इस तरह होता है, तो इस तरह आप आसानी से कर सकते हैं। मतलब कि कैल्शियम ऑक्साइड जब जल से अभिक्रिया की तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना लिया। अब यहाँ पर आप देखिए क्या ये संतुलित है, बिल्कुल संतुलित है। क्यों? क्योंकि देख सकते हैं ऑक्सीजन इधर एक एक दो हो गया और इधर भी ऑक्सीजन दो है, ये दो का गुणा यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है, दो है। आप मैथमेटिक पढ़ते होंगे जान गए होंगे, ये दो है। अब इधर ये दो है, अब इधर हाइड्रोजन को देखिए दो है, इधर भी हाइड्रोजन दो है, ठीक है, ये दो से गुणा हो गया, पूरा का है तो दो हो गया, और कैल्शियम एक है तो कैल्शियम एक है। तो इस तरह आप कर सकते हैं, आसानी से देख सकते हैं कितना आसानी से बना सकते हैं। तो इसकी हम परिभाषा लिखते हैं। तो यहाँ पर आप संतुलित रासायनिक समीकरण की परिभाषा क्या लिख सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले एग्जाम्पल मैंने जो लिया था नीचे कि जब यहाँ पर देखिए मैग्नीशियम बराबर है और इधर भी बराबर है, मैग्नीशियम के दोनों परमाणु हैं इधर भी और इधर भी ऑक्सीजन के दोनों परमाणु इधर भी दो परमाणु हैं। तो अब इसकी परिभाषा देखिए, जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों एवं उत्पादों के परमाणुओं की संख्या दोनों ओर समान होती है तो इसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। बहुत सी बुक में लिखा मिल जाएगा आपको, जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक एवं उत्पादों की संख्या समान होती है, लेकिन उत्पा अभि एक्चुअली में तो यहाँ पर अभिकारकों एवं उत्पादों के परमाणुओं की संख्या समान होती है, अभिकारक और उत्पाद की संख्या समान नहीं होती है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोनों तरफ क्या उनके परमाणु की संख्या, जितने परमाणु इधर यूज हो रहे हैं उतने ही परमाणु इधर भी होने चाहिए।
तो यहाँ पर संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाएगा। तो ये वाली परिभाषा एकदम परफेक्ट है, आप लिख सकते हैं। जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों एवं उत्पादों के परमाणुओं की संख्या समान होती है तो दोनों ओर समान होती है, आप लिख सकते हैं समान होती है, तो इसे संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। इस तरह आप आसानी से ये परिभाषा लिख लेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरह हम चैप्टर वाइज हल करेंगे। प्लेलिस्ट आप चेक कर लीजिए, वहाँ पर सभी क्वेश्चन के हल आपको चैप्टर वाइज मिल जाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।